नवस्कार मनी नाइन जटपट में आपका स्वागत है, मैं हूँ फ्रनव इंशोरेंस पॉलिसी लेने वाले लोगों के लिए एक अच्छी खबर है बीमा विनियामक और विकास प्राधिकरन यानी IRDAI पॉलिसी धारकों की शिकायते सुलजाने के लिए अपने निगरानी को और धारदार करने की त्यारी कर रहा है यह regulatory body, data analytics tools जैसी उन्दत तक्नीक का इस्तमाल कर अपने शिकायत निवारन तंतर को तुधारना चाहता है IRDAI इसके लिए योजना बना रहा है जिसका मकसद शिकायतों का भेतर निप्टान करना और insurance products की miss selling और claim settlement में होने वाली देरी जैसी आम दिक्कतों को कम करना है claim settlement insurance चेतर के लिए एक बड़ी चुनाती है इसे ग्राहक और insurance companies दोनों पर असर पड़ता है वही miss selling का मतलब है कि policy धारक को गलत product बेचा गया insurance agent या insurance company के sales executive ने बताया कुछ और बेचा कुछ और IRDA की वार्षिक report बताती है कि 2021 में हर 1000 में से 36 policy में miss selling की शिकायत आई इस समय policy धारक IRDA के integrated grievance management system यानि IGMS पे अपनी शिकायत दर्ज करा सकते है और कई बार सीधे IRDA कार्याले से संपर्ग भी कर सकते है IRDA के chairman देवाशिश पांडा ने हाली में कहा था कि IGMS और IRDA के कार्यालेयों में काफी शिकायते आ रही है IRDA अपने तंतर को मजबूत करने के लिए कार्णों की परताल करने पर विचार कर रहा है उन्होंने ये भी कहा था कि Data Analytics से Policy में शामिल उन शर्टों की पहचान करने में मदद मिल सकती है जिनकी वज़े से शिकायते बढ़ रही है एक बार शर्टों की पहचान होने पर IRDA और Insurance Industry उन्हें हटाने या उनमें बदलाव करने पर विचार कर सकता है Regulator एक नया तंत दलाने की भी योजना बना रहा है जिसमें शिकायतों का निप्तान करने के बाद Policy धारकों से उनकी प्रतिक्रिया मांगी जाएगी IRDA अपनी इस नई पहल के साथ Policy धारकों का वेवस्था में भरोसा बढ़ाना चाहता है IRDA भारत में Insurance और Re-Insurance Industry के Regulation और Licensing का काम करता है और IRDA के आदेश इन बीमा कंपनियों के लिए बादेकारी होते हैं IRDA की एक रिपोर्ट के मुताबिक 2020 में General और Health Insurance कंपनियों ने 24.67 करोड पॉलिसियां बेची 2020 में Life Insurance कंपनियों ने कुल 2.8 करोड पॉलिसियां बेची